Hello student, good morning, how are you student, fine, okay, so today's our subject is English, English में आजम क्या करेगे, exercise, कौन से exercise करेगे, see the picture and circle the correct alphabet, यहाँ पर जो pictures दिये हैं, उन्हें identify करना है और उसके सामने जो letters दिये हैं, उनमें से सही letter को find करके उस पर circle बनाना है, तो चलो student, start करते हैं, सबसे पहले कुन सा pictures दिया है, जोकर का, जोकर का pictures दिया है ना, तो इन दोनों में से J कुन सा है, यह है, यह है ना student, J for, जोकर, तो हम इस पर circle बनाएगे, दूसरा pictures कुन सा दिया है, गन का, कुन सा, गन का, तो J for, गन, तो इन दोनों में से J कुन सा है, यह है, तो इस पर हम circle बनाएगे, next picture कुन सा दिया है, student, kite का, kite का pictures दिया है ना, तो K for, kite, तो इन दोनों में से K कुन सा है, यह है, इस पर भी हम circle बनाएगे, next picture, Kate का, Kate का pictures दिया है न, student, तो C for, C से क्या होता है, student, kate, C for, kate, तो यह C है, नहीं, यह है, yes, तो इस पर हम circle बनाएगे, next picture कुन सा दिया है, student, आप लोग पहनते होना, watch, हाथ पर आप पहनते होना, watch, तो W for, watch, तो इन दोनों में से W कुन सा है, यह है, yes, तो इस पर भी हम circle बनाएगे, next picture है, monkey का, M से क्या होता है, M for, monkey, तो इन दोनों में से M कुन सा है, यह है, नहीं, यह है, yes, तो इस पर भी हम circle बनाएगे, next picture कुन सा है, student, fish का, F, F से क्या होता है, fish, F for, fish, तो इन दोनों में से F कुन सा है, यह है, yes, तो इस पर भी हम circle बनाएगे, here, next picture, कुन सा है, student, ball, जिससे आप सब खेलते होना, B for, ball, तो इन दोनों में से B कुन सा है, यह है, तो इस पर हम circle बनाएगे, next picture है, tiger का, T4, tiger, तो इन दोनों में से T कुन सा है, यह है, नहीं, यह है, yes, तो इस पर हम circle बनाएगे, next picture है, umbrella का, आप सबने देखिया है न, umbrella, monsoon की season में होती है न, Mp4, umbrella, तो इन दोनों में से U कुन सा है, यह है, यह है न, student, तो इस पर हम circle बनाएगे, next picture है, कुन सा दिया है, next picture, elephant का, कुन सा, elephant का, E4, elephant, E4, elephant, तो इन दोनों में से E कुन सा है, यह है, यह है यह है न, student, तो इस पर हम circle बनाएगे, next picture है, zebra का, कुन सा, zebra का, Z4, zebra, तो इन दोनों में से Z कुन सा है, यह है, Z4, zebra, तो देखा, student, इस exercise की practice करना कितना easy था, तो आपको भी अपनी English की notebook में एसे ही exercise की practice करनी है, कैसे करो के student, speak and write, का यह है, यह है यह है।